नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google Play Store की इस प्रोब्लम के बारे में जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अगर आप जो है अपना Play Store ओपन करने का ट्राइ करते हैं और ज इस प्रोब्लम से चुटकारा पाएंगे आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ यहाँ पर मैं दो ट्रिक आपको बताऊंगा आप उन ट्रिक्स को फोलो करोगे तो आपको यह प्रोब्लम जो है दुबारा देखने को नहीं मिलेगी तो जान लेते हैं इस प्रोब् और गाईज एक और बात बता दो मैं यहाँ पर मेरे पास M.I.E. का मोबाइल है आपके पास किसी भी कंपनी का मोबाइल हो कोई फर्क नहीं बढ़ता यहाँ पर आपको सेम प्रोसीजर करना होगा यहाँ पर आपको मोबाइल में सैटिंग थोड़ी बहुत अलग हो सकती हैं गूगल प्ले सर्विस आपको सर्च करना है गूगल प्ले सर्विस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको option मिलेगा for stop का तो यहाँ पर आप for stop कर दीजिए इसको और यहाँ पर clear data को option है तो clear data पर क्लिक करिए और यहाँ पर manage space पर क्लिक करके clear all data कर दीजिए clear all data करने के ब से पहले आप एक और काम करिएगा यहाँ पर uninstall updates जो है इसको कर लिजिएगा uninstall update पर click करके okay कर दीजिएगा okay करने के बाद बैक आईए और यहाँ पर आप storage पर आने के बाद clear old data यहाँ पर देख सकते हैं clear old data कर दीजिए back आईए back आने के बाद app permissions पर आईए app permissions पर आने के बाद जितनी भी आपकी permissions होगी ये बंद होगी तो इनको own कर दिजिए own करने के बाद back आजाईए back आने के बाद आप देखिएगा आपकी जो playstore की problem है guys वो solve हो जाएगी फिसे आपको ये problem देखने को नहीं मिलेगी आपके mobile में होप आपको सब कुछ समझा गया है वीडियो अच्छी लगी तो like कर देना और चैनल को subscribe कर देना मिलते हैं next वीडियो में till then bye bye take care love you all